ये है नहीं iPhone 15 series जो नॉन प्रो वाली है। यानी अभी तक का आईफोन्स का जो नॉन प्रो वाले वेरिएंट्स है, सबसे बड़ा अपग्रेड है। वैसे ऐसा नहीं है कि बहुत ही कुछ नया कर दिया बट पिछले बार वाले जो प्रो वाले फोन है, उसके काफ़ी सारे बड़े बड़े फीचर इस बार आपको नॉन प्रो आईफोन्स में भी देखने के लिए मिल इस बार सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस कर ही सकते हो डायनेमिक आइलैंड आपको देखने को मिलता है। उसके साथ साथ बिल्ड पूरी चेंज कर रखी है यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट है कैमरा अपग्रेड कर दिया गया है, और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो हम साथ में टेस्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ भाई, खोल लेते हैं। ओहो, ये डेफिनेटली भाई काफ़ी डिफरेंट फील है। और इस बार अगर आप नोटिस करोगे बैक साइड में काफ़ी एक अलग सा सॉफ्ट सा टेक्सचर एंड साइड से भी पूरी जो एल्यूमिनियम बॉडी है, वो काफ़ी ऐसे प्यारी सी लग रही है। Apple हर साल से ब्लू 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 कलर बना रहा है बट हर साल ब्लू अलग शेड में होता है। एंड इस साल ब्लू हटा के ऑलमोस्ट व्हाइट ही कर दी। ऐसा लग रहा है बादल वाला जो ब्लू होता है ना, वो है। सबसे पहली चीज़ जो हम कर लेते हैं। वैसे इसमें कोई बदलाव नहीं है बट अनबॉक्सिंग अगर आप करोगे तो एक चीज में काफी बड़ा चेंज है, वो एक केबल। इस बार आपको एक ब्रेडेड केबल मिलती है, जैसे नॉर्मल आईफोन ऐसे प्लास्टिक होती थी बट Apple ने अभी अपने रिसेंटली मैकबुक्स में चेंज करा है, उसके बाद भाई कंप्यूटर सारी चीजों में ब्रेडेड केबल्स देने लगा। ये मेरे को पकड़ने में थोड़ी सी मजबूत लगती है। आप एंड्रॉइड की केबल से चार्ज कर सकते हो कि नहीं, और क्या क्या चीजें कनेक्ट कर सकते हो यूएसबी सी से, ये हम वीडियो में देख लेंगे। एक स्टिकर है जो स्टिकर व्हाइट कलर का ही है, अलग अलग कलर के स्टिकर मिलते हैं। एक सिम इजेक्टर टूल है जो काफी इस बार काफी एक सॉफ्ट टच वाली बैक है, ऐसा लग रहा है कि मतलब बच्चों के लिए बनाया हुआ है फोन। इसमें आपको जो टाइटेनियम की साइड्स हैं और एक जो एक्शन बटन है वो इसमें आपको देखने के लिए नहीं मिलता, और जो टेलीफोटो लेंस है वो भी नहीं मिलता, बट कैमरा डेफिनेटली अपग्रेड कर रखा है। एंड एक चीज और अपग्रेड करी है वो है ये डायनामिक आइलैंड। ये iPhone 15 series में फाइनली आ चुका है, बट इससे आप काफी सारी नई नई चीजें कर सकते हो। जैसे YouTube म्यूजिक को आप अगर आप खोलो और सॉन्ग प्ले करो तो ये मिनिमाइज होके एकदम ही आपका डायनामिक आइलैंड में लगता है, तो काफी एक अलग सा एनिमेशन आता है। इसको आप होल्ड करके इसको इसको बड़ा भी कर सकते हो, और अगर आप टाइमर लगाओ और उसको बैकग्राउंड में डाल दो वो भी कर सकते हो। दो एप्लीकेशन की अगर आपको नोटिफिकेशन आई है तो, तो आप दोनों डायरेक्टली एक्सेस भी कर सकते हो। साइड बाय साइड मैं टैप करके गाना भी चला सकता हूँ और दूसरी साइड टैप करूंगा तो टाइमर चल जाता है। इसके एनिमेशन भी काफी इंटरेस्टिंग है, काफी कूल है, और इसको अगर आप एक फीचर बोलना चाहो तो आप बोल सकते हो, बट ये पुराने वाले प्रो वर्जन में था, अब आपको इसमें मिल जाता है। टच करते हो, ओहो जादू सा होता है थोड़ा सा, वो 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 साथ में से ये भी एक नया फीचर iOS 17 के साथ आ रहा है, इसके बारे में अलग से बताएंगे। अब iPhone 15 और iPhone 15 को साइड बाय साइड अगर मैं कंपेयर करूं तो नॉच और डायनेमिक आइलैंड में साइज का अच्छा खासा डिफरेंस है। एंड इसमें एक फर्क और है कि आप डायनेमिक आइलैंड के ऊपर आप टच करके फोन को यूज कर सकते हो, पर नॉच के ऊपर टच करोगे तो कुछ भी नहीं होता, वो एक डेड सी स्क्रीन लगती है। बेजल्स में कोई चेंज नहीं है, अभी भी आपको वही स्क्रीन देखने को मिलती है। एंड डायनेमिक आइलैंड लगाया है बट रिफ्रेश रेट में कोई फर्क नहीं है, अभी भी आपको 60 हर्ट्ज की ही स्क्रीन देखने को मिलती है। मेरे हिसाब से अब अपडेट करने का सही टाइम है, क्योंकि कोई भी फोन नहीं है अस्सी हजार रुपए का जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का डिस्प्ले ना हो। मेरे हिसाब से Apple अपनी प्रो सीरीज और नॉर्मल सीरीज में फर्क दिखाने के लिए ये चीज करता है। एंड एक दो चीजें और चेंज नहीं करी गई हैं जो मेरे को थोड़ी सी पसंद नहीं है, वो भी मैं वीडियो में बताता हूँ। iPhone 15 और 15 प्लस में ज्यादा फर्क नहीं है, बैटरी और डिस्प्ले का ही मेन मेन फर्क है। तो हम iPhone 15 plus से ही आपको पूरा दिखा देते हैं। इसमें बड़ी स्क्रीन है तो अच्छे दिख जाए। बैक साइड में जो बिल्ड है, पिछली बार जैसे काफी ब्राइट और वाइब्रेंट कलर थे, इस बार कलर थोड़े से फीके फीके कर दी, मतलब ऑलमोस्ट व्हाइट में हल्का सा ऐसे। एक चीज और जो आप बता रहे थे, ये जो केबल है ये एंड्रॉइड फोन्स में बहुत टाइम से आ रही है, बट अब आपको iPhone में भी देखने के लिए मिल गई है फाइनली। बस एक दिक्कत है, इसका जो यूएसबी टाइप सी पोर्ट है और जो iPhone प्रो सीरीज में यूएसबी टाइप सी का पोर्ट है वो अलग है। प्रो सीरीज में जो पोर्ट है वो यूएसबी 3.1 है, जो नॉर्मली सारे फोन्स के अंदर आता है। इसके अंदर जो यूएसबी का पोर्ट है वो यूएसबी 2.0 का पोर्ट है। पच्चीस तीस हजार के ऊपर जितने भी एंड्रॉइड फोन्स हैं सब में यूएसबी 3.1 का पोर्ट आता है। एंड इसकी वजह से काफी सारी दिक्कतें भी होती हैं। एंड यूएसबी 2.0 का मतलब बेसिकली होता क्या, मैं आपको बताता हूँ कि बाहर से ये पोर्ट खाली दिखाने का होता है, बाहर से केबल कैसी लग रही है, जो अंदर इसका हार्डवेयर होता है कितनी तेज आप इसमें फाइल ट्रांसफर कर सकते हो, क्या क्या चीजें कनेक्ट कर सकते हो, उसमें बहुत ज्यादा फर्क आता है। तो एक्सेसरी बाद में कनेक्ट करते हैं, सबसे पहले हम चार्जिंग का टेस्ट करते हैं। इसमें चार वेरिएशन है, एक Apple का चार्जर एंड एंड्रॉइड की केबल, एक एंड्रॉइड का चार्जर Apple की केबल, एंड्रॉइड का चार्जर एंड्रॉइड की केबल, एंड लास्ट हमारा Apple का चार्जर Apple की केबल, उसमें चली जाएगा। तो चारों टेस्ट करके देखते हैं भाई किसमें ये बढ़िया काम करेगा एंड सही पे फास्ट चार्जिंग होती है कि नहीं। आठ वोट की आ रही है चार्जिंग, इस वाली केबल से थोड़ी सी स्लो चार्जिंग हो रही है। ये है एंड्रॉइड का चार्जर और एंड्रॉइड की केबल, इससे चार्ज हो रहा है तो सबसे चार्ज हो जाएगा, इससे भी चार्ज हो रहा है। तो आप अपना iPhone किसी भी एंड्रॉइड के चार्जर से, किसी भी एंड्रॉइड केबल से अब आप चार्ज कर सकते हो। तो कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं चलेगी, ऐसा नहीं है। पहले क्या होता था कि भाई पहले एयरपॉड्स और iPhone की अलग केबल होती थी, फिर उसके बाद लैपटॉप की अलग केबल होती थी, आपके आईपैड की अलग केबल होती थी, सारी केबलें अलग अलग चल रही होती थी और चार्जर भी iPhone का चार्जर अलग, लैपटॉप का चार्जर अलग। अब सबकी केबलें सेम, एक केबल से आप सबको चार्ज कर सकते हो। एयरपॉड्स में भी यूएसबी टाइप सी का पोर्ट आ गया, iPhone के अंदर भी, लैपटॉप के अंदर भी सेम केबल, सब कुछ काम सेट। बस <clears throat> iPhone की केबल से लैपटॉप नहीं चार्ज कर पाओगे, लैपटॉप की केबल से iPhone आप कर। कैमरे में एक अलग से तीसरा लेंस तो आपको नहीं देखने के लिए मिल रहा, बट अपग्रेड डेफिनेटली। पहले परफॉर्मेंस का देखते हैं। इस वाली सीरीज का फॉर्मूला ये है कि पिछले साल जो प्रो सीरीज में था वो इस साल की नॉन प्रो सीरीज में ऐड कर दिया जाए। एंड सेम चीज हुई है प्रोसेसर के अंदर भी। पिछले साल जो प्रो सीरीज का प्रोसेसर था वो इस साल की नॉन प्रो सीरीज में ऐड करा गया, और पिछले साल का डेफिनेटली एक तगड़ा प्रोसेसर था एंड वो सेम परफॉर्मेंस आपको मिल जाती है। और उसके आप मजे बहुत तगड़े तरीके से नहीं ले पाओगे क्योंकि इसमें एक सिक्सटी हर्ट्ज का ही पैनल है। जैसे हमने बीजीएमआई चला रखी है तो इसमें गेम खेलते टाइम आपको डायनेमिक आइलैंड पे आप उंगली अगर चला रहे हो तो वो तब भी काम करता है, ये काफी कूल लगता है। And of course gaming performance में आपको कोई कमी नहीं मिलती। रे ट्रेसिंग जो Apple ने अपने प्रो मॉडल्स में डाला है वो इसमें नहीं मिलता, बट ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है और जो गेम प्ले है वो डेफिनेटली भाई स्मूथ है। आप तीन चार एप्लीकेशन रन कर सकते हो, एक दो घंटे आप चला सकते हो। इसमें भी iOS 17 आपको देखने मिल जाता है। इसको Apple स्टैंड बाय मोड बोल रहे हैं, इसमें आपको फोटो लगानी हो, क्लॉक बना के रखना हो, अगर आप ऐसे iPhone को ऐसे टच कराते हो थोड़ा सा किस हो जाती है, उसमें आपके कॉन्टैक्ट ट्रांसफर हो जाते हैं। आपके कॉन्टैक्ट ट्रांसफर करने हैं या फिर आपको अपने दिली तमन्नाएं ट्रांसफर करने हैं, दोनों साथ हो जाते हैं। एनएफसी से बेसिकली होता है। तो अगर आप सोच रहे हो कि लड़कियों का नंबर ले लोगे मेट्रो में टच टच करके, तो ऐसा नहीं हो पाएगा, वो एवरी वन पे एनेबल करना पड़ता है तभी टच हो पाता है। तो ये हमारी टीम में काफ़ी लोगों का क्वेश्चन था, तो मैंने सोचा आप लोगों को भी क्लियर कर दिया। आपने पूछा नहीं, बस अपनी आवाज़ में iPhone को बुलवाना है वो भी करा जा सकता है, हमने ट्राई करा था, ये पुराने वाले आईफोन्स में भी काम करता है, पर मैं सोचा अभी जस्ट अपडेट आया तो वो भी शेयर। और ऑफकोर्स भाई इसमें एक और फीचर जो आपको आईओएस में मिलता है, ये डेप्थ वाले वॉलपेपर्स का, जिसमें ये देखो आगे पीछे हो गया आपको दिखता है, जैसे अभी ये भाई आगे बटन प्रेस करूंगा तो ये पीछे चले जाएंगे। ऐसी टाइप के आपको और भी काफी सारे वॉलपेपर्स ट्राई कर, इसमें ब्लर भी कर सकते हो वॉलपेपर्स को, इनके कलर भी चेंज कर सकते हो। तो फ्रेश वॉल्स पे भाई पूरा एक डेप्थ वाला सेक्शन है जिसमें आपको काफी सारे ऐसे वॉलपेपर्स मिल जाते हैं। तो भाई ये वाला फोन अपग्रेड करने लायक है कि नहीं, ये मैं एंड में बताता हूँ। प्राइस भी एक थोड़ा सा फैक्टर आ जाता है जब इसकी बात आती है, बट कैमरे को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली चीज जो आप नोटिस करोगे कैमरे में, लेंस में ये पहली बार है iPhone की नॉर्मल वाली सीरीज में जब ये 12 मेगापिक्सल के कैमरे को अपग्रेड करा गया। अब आपको एक 48 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। एंड इस 48 मेगापिक्सल वाले कैमरे से अगर आप ऐसे नॉर्मली फोटो खींचोगे तो 12 मेगापिक्सल की आती है, या आपको सेटिंग में जाके अलग से एनेबल करना पड़ता है, जैसे रॉ वाली फोटो चाहिए 48 मेगापिक्सल की, तब जाके 48 मेगापिक्सल वाली आती है। बट नॉर्मल फोटोज में भी आपको लाइट बेटर मिल जाती है। इसमें आपको ऐसे दिखेगा 0.5x, 1x and 2x। ये 2x वाला 1x को ही थोड़ा सा जूम करके दिखा रहा है। एक चीज मेरे को और काफी अच्छी लगी जो प्रो में भी है इसमें भी है, 4K 60 FPS पे आप रिकॉर्ड कर सकते हो। इस बार एक ऑटो पोर्ट्रेट वाला फीचर भी है, इसमें अगर आप एक नॉर्मल फोटो लेते हो तो आप उसको बाद में पोर्ट्रेट मोड में कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये वाली फोटो हमने नॉर्मल मोड से खींची है जिसको बाद में पोर्ट्रेट मोड करा, एंड जो राइट साइड है उसमें एक पोर्ट्रेट मोड वाली फोटो है, आपको हल्का सा फर्क दिखेगा, बट हाँ भाई पोर्ट्रेट मोड में अगर आप डायरेक्टली लोगे तो डेफिनेटली बेटर फोटो। देखो आप लोगों को लग रहा होगा भाई नॉर्मल फोटो अगर आपकी 12 मेगापिक्सल में खींच रही है तो 48 मेगापिक्सल का फायदा क्या? तो बेसिकली इसमें होता क्या है कि ज्यादा मेगापिक्सल से आपकी क्वालिटी ऑफ फोटो बढ़ जाती है। तो अगर आप रात में फोटो ले रहे हो या फिर आप नॉर्मल जो फोटो ले रहे हो उसके अंदर डिटेल्स बेटर हो जाती है। एंड अगर आप लो लाइट में भी हमने जैसे कुछ फोटोज ले रखी है 48 मेगापिक्सल में आपको अगर रॉ फोटोज भी खींचनी है वो भी अवेलेबल है।
इस वाले फोन से 4K 60 FPS पे बना रहे हैं। अभी हमने लेंस 0.5x वाला ले रखा है, ये वाला वाइड एंगल लेंस, ये हमने 1x पे कर लिया, तो आप इसमें ऑडियो क्वालिटी भी चेक कर सकते हो।
डेफिनेटली भाई डायनेमिक रेंज सारी चीजें अच्छी लग रही हैं। हाँ थोड़ा सा अगर आप स्किन टोन्स में देखोगे आपको एक फर्क दिखेगा, पहले स्किन टोन से अभी के स्किन टोन में थोड़ा सा भी ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सॉफ्ट कर दिया एंड थोड़ा सा डल कर दिया, या फिर आप नेचुरल भी बोल सकते हो जैसा आपका मन करे। फोटोज वीडियोज में डेफिनेटली भाई इसके कैमरे में एक बड़ा अपग्रेड आप बोल सकते हो। अगर आपको ये वाला फोन लेना है तो प्राइस में बिल्कुल भी चेंज नहीं है। iphone 15 अभी भी आपको अस्सी हजार रुपए का मिल रहा है एंड iphone 15 plus अभी भी आपको दस हजार रुपए ऊपर में मिल रहा है। मेरे हिसाब से दस हजार रुपए ऊपर देके ये डेफिनेटली एक काफी अच्छा ऑप्शन बन जाता है। बट ये दोनों ही फोन इस प्राइस पॉइंट में ऑलमोस्ट आपको iPhone 14 Pro वाली फील अस्सी हजार रुपए में। बट हाँ भाई डायनेमिक आइलैंड, कैमरे में फर्क और यूएसबी टाइप सी ये तीन चीज़ें तो बड़ी हैं। और हम आपको व्लॉग चैनल पे थोड़ी थोड़ी चीज़ें दिखाते रहेंगे जो हम टेस्ट करेंगे इस वाले फ़ोन के साथ। एंड उसके अलावा भी भाई चैनल पे और मस्त मस्त चीज़ें आने वाली। तो I hope आप लोग भी रेडी, हम भी रेडी हो चुके हैं बनाने के लिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.